Vivo Y19 My Smart Call Setting नमस्कार दोस्तो स्वागर है आप सभी का तिकिराच YouTube चैनल पर तो दोस्तो आज के इस वीडियो पर मैं आपको बताऊंगा Vivo के फोन पे My Smart Call Setting आप कैसे कर सकते हैं ठीक है तो यहाँ पे दोस्तो आपको एक Smart Calling का फ्यूचर भी दिया हुआ है Vivo के फोन पे यही आपको पता नहीं है उसमें कौन सा कौन सा सेटिंग है क्या सेटिंग्स आपको मिल जाते हैं तो पूरा प्रोसेस पूरा सेटिंग जानने के लिए आपको यह वीडियो जो है आन तक देखना होगा ठीक है तब जाके आपको माई स्मार्ट कोलिंग के फ्यूचर के बारे में भी पता लग जाएगा सारी साथ सेटिंग्स को भी आप फोलो करके यूज कर पाओगे तो यहां पर आपका ही फाइदा होने वाला है तो वीडियो शुरू करने से पहले जाके चैनल को सब्सक्राइब करें सारी साथ बेल आइकोन को क्लिक कीजिए ताकि आपको लेटेस अबडेट मिलते रहें यही आप उनलाइन से पेसा कामाना चाते हैं उसके लिए दोस्तों हमने वीडियो डिस्क्रिप्शन पर लिंग दे रखाएं आप जाके चेक आउट कर सकते हैं और किसी भी प्रॉब्लिम के रिग तो यहाँ पर दोस्तों एक बार जाते हैं स्मार्ट मोशन पर तो यहाँ स्मार्ट मोशन पर जाने की बात हमें मिल जाएगा स्मार्ट कोलिंग का फ्यूचर तो इसमें आप जैसी ही जाओगे आपको यहाँ पर कितना फ्यूचर मिल रहा है वान टू टू ट्री फोर 6 तो 6 future आपको यहाँ पर मिल रहा है तो कौनसा कौनसा future आए देखते हैं smart call future को enable करने के लिए यह बटन आपको enable करना है उसके बार आपका default calling card आप select करें ठीक है मान लेज़े आपके पास dual sim है तो एक sim को आप यहाँ पर select कर सकते हैं उसके बार smart answer ठीक है पहले ही मैं आपको यहाँ पर बता दे रहा हूँ आपको enable करके use करना है तो आपको buttons यहाँ पर मिल जाएगा ठीक है यहाँ से enable करें और use कर सकते हैं तो सबसे पहले हम smart answer के बारे में smart switch के बारे में second और third में smart mute और fourth में wave to hands free तो पहले smart answer पर जाते हैं यहाँ पर आपको यह बता रहा है कि आपको जब भी incoming call आते हैं अब उस call को pick करने के जरूद भी नहीं है अब simply अपने जो phone है उसको कान के पास लेके जाए call pick हो जाएगा तो यह उसी के लिए setting है और उसके स्टूइवे क法 में क्या होता है दोस्तो आप स्टूइब करने के समय आपको लगा सकते हैं तो स्म मार्ट में होता क्या है आपको ऎफ्टि करने का उप्षिन मिल जाते हैं तो यहां पर भी दोस्तों आप देख सकते हैं कि कैसा आपको शो कर रहे हैं ठीक है तो जैसे आप जो है अपने फोन को कान के पास लेके जाएगा तो आपका जो स्पीकर है वो बन हो जाएगा जैसे आप फोन पे जो है अपने जैसे आप हाट पे अपना जो फोन है उसको पकर यह कैसे यहाँ पर शो कर रहा है जब भी incoming call आते हैं आपको इस प्रकर से आपना जो हाथ है उसको दिखा देना है अपने स्क्रीन पर तो मूट हो जाएगा उसके बार wave to hands-free जब भी आपको कोई call आ जाते हैं incoming call आपके हाथ गंदे है तो आप दोस्तों उसको directly pick कर सकते हैं हाथ को बस phone के उपर में wave कर देना है 2 cm या तो फिर 4 cm के उपस से ठीक है तो automatic call पिक अप हो जाएगा तो यह सब है दोस्तों आपका smart calling future आपको कोई setting करना है तो इस process को follow करके आप setting कर सकते हैं और use कर सकते है smart calling का future तो वीडियो अच्छा लगा हो तो जाके like करे चैनल को subscribe करे आज की वीडियो पर दो सो बस इतने thanks for watching